Hello friend, graphic teaching art में आपका स्वागत है। आज मैं आपको photoshop में स्केचिंग के थ्रू एक Fashion Designing ड्रेस बना के दिखा रहा हूँ, जिसमें मैं पैटर्न का यूज़ करूँगा। तो सबसे पहले कंट्रोल ओ ओपन मैंने किया डाउनलोड पे क्लिक और यहाँ से कोई इमेज लेके आ जाता हूँ, जैसे इस तरीके से। इमेज लाने के बाद मैंने किया control A control C copy, और मैं फिर प्रिंट पे जाता हूँ, एक नया साइज़ लेता हूँ ए फोर का, और यहाँ जाके वो इमेज पेस्ट कर देता हूँ। तो ये काफ़ी छोटी आ रही है, मैं आपको का कंट्रोल टी करके इसका साइज़ बड़ा करता हूँ इस तरीके से। एंटर किया तो ये पिक्चर इस तरीके से दिखाई दे रही है। फिर मैंने इसमें किया कंट्रोल है लेवल, थोड़ा सा लेवल बढ़ाता हूँ, जो लाइन है थोड़ा सा क्लियर दिखाई दे। इसके बाद मैंने इसको लॉक लगाया यहाँ से और एक न्यू लेयर्स ली और पेन टूल लेकर मैं इसमें करूँगा, पेन टूल लेकर कंट्रोल प्लस जूम करता हूँ मैं। अब मैंने पेन टूल लिया आपका यहाँ, और पेन टूल लेने के बाद पाथ सिलेक्शन टूल सिलेक्ट किया, और जैसे इसका पहले इसकी बॉडी है इस तरीके से बनाता हूँ कि बॉडी में पहले इसका हाथ है तो मैं हाथ शो करता हूँ, क्योंकि Fashion Designing में दो तरीके से काम होता है। एक में ये होता है कि हमें बॉडी नहीं दिखानी पड़ती, ओनली ड्रेस दिखानी पड़ती है, तो हम इसका इसलिए फेस वेस नहीं ले रहे और सिंपल जैसे हाथ और उसके ऊपर ड्रेस बना के दिखाएंगे। एक में होता है कि अगर मैं फुल डिजिटल पेंटिंग बनानी है तो उसमें मैं फेस वेस बना सकता हूँ। तो मैंने आपको पहले ही डिजिटल पेंटिंग बता दी है कि हम किस तरीके से डिजिटल पेंटिंग बनाते हैं आपका। तो इसमें मैं एक ड्रेस बना के दिखा रहा हूँ, तो इसके लिए मुझे ये बॉडी बनानी पड़ रही है इसकी। तो मैं पेन टूल से इसका ये हाथ इस तरीके से बना रहा हूँ आपका। तो ये जितनी भी ड्रेस का इफ़ेक्ट मुझे दिखाई दे रहा है, मुझे हर लेयर पे इस तरह का इफ़ेक्ट बनाना है। जैसे मैंने किया कंट्रोल एंटर हाथ को सिलेक्शन करने में मैंने यहाँ से कलर पिक किया कि मुझे कौन सा कलर पिक करना है इसमें, और मैंने लेयर टू को सिलेक्ट किया और यहाँ ऑल्ट बैक कर दिया। कंट्रोल डी करता हूँ, सिलेक्शन हट जाएगा आपका। फिर एक न्यू लेयर्स ली, इसकी आई बंद कर दी। अब मैं इस तरीके से दूसरा ये इफेक्ट शो कर रहा हूँ, बना रहा हूँ आपका। हम चाहें तो इसमें एक नया लुक भी शो कर सकते हैं, एक नया लुक भी दे सकते हैं। तो और जो कंपनी में वर्क होता है वो इस तरीके से ही होता है कि वहाँ जो स्केचिंग वाले होते हैं वो इस तरीके से स्केच बनाते हैं, तो उसके ऊपर फिर डिज़ाइनर पेन टूल से काम करके डिजिटल पेंटिंग बना के उसमें फिर वो ग्रेडियंट कलर पैटर्न या फ्रंट कलर से कोई भी इफेक्ट देता है इस तरीके से। अब जैसे ये वाला जो पट्टी है ये मैं दोबारा से बनाऊंगा, तो मैंने किया कंट्रोल जेड पीछे की तरफ अंडू।
कंट्रोल एंटर करता हूँ पाथ को सिलेक्शन करने में। अभी फ़िलहाल कोई भी कलर फिल कर देता हूँ। तो मैंने इस तरीके से कोई कलर दे दिया। अब इसकी भी आई बंद करता हूँ। इसके नीचे एक न्यू लेयर्स लेता हूँ। अब मैं यहाँ जाके जैसे ये वाला इफेक्ट बनाता हूँ। कंट्रोल एंटर, एक न्यू लेयर्स ले रखी है। अब यहाँ कोई भी कलर थोड़ा सा चेंज करूँगा और old back space front colour और इसकी आई बंद कर देता हूँ। तो फ़िलहाल मैं अभी कलर पे काम कर रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं इसमें पैटर्न दे के दिखाऊँगा और बताऊँगा भी कि एक नया पैटर्न आप कैसे बना सकते हैं। वैसे जब मैं photoshop में एडिट मिनी बार बताया था उसमें मैंने आपको बता दिया था कि एक नया पैटर्न हम कैसे बना सकते हैं। तो ये इस तरीके से मैंने ये पार्ट दोबारा से लिया। और ये लाइन ली और यहाँ मैं करता हूँ स्ट्रोक पाथ। तो स्ट्रोक पाथ से क्या है कि जैसे जो मैंने ब्रश में जो साइज़ दिया था और जब मैं स्ट्रोक पाथ पे क्लिक करता हूँ तो ये इस तरीके से एक लाइन सिंपल सी मिल जाएगी मुझे। तो इसलिए मुझे ब्रश में जाके उसका साइज़ छोटा करना पड़ा था और फिर पेन टूल लेके राइट क्लिक स्ट्रोक पाथ करके मुझे सिंपल एक लाइन लेनी पड़ी। अब जैसे इस तरीके से मैंने एक शेप दी, तो ये शेप मैं इसलिए लेके आ रहा हूँ क्योंकि वो जो पहले इस तरीके से शेप बनाई थी वो उसके ऊपर आ जाएगी, तो ये इसके नीचे आ जाएगी। तो इसमें हमें जल्दी काम करने को मिलेगा आपका, हम जल्दी काम कर सकते हैं इसमें। अब मैं ये बीचों बीच इसके शो करता हूँ जिससे कि इनके बीच में कुछ गैप ना आए, और फिर इसके इस इफ़ेक्ट को मैं अलग से लूँगा आपका। अगर आप चाहें तो इसको इस तरीके से उठाते हुए शो कर सकते हैं स्टाइल में।
फिर मैंने किया कंट्रोल एंटर और फिर एक न्यू लेयर्स ले रखी है। यहाँ मैं कोई भी कलर फिल करता हूँ, alt back space, control D, selection हटाया, इसकी आई बंद करी आपका। अब इसके बाद एक और रह जाता है हमारा, एक इसको सिलेक्ट करता हूँ इस तरीके से। जो इसमें स्टाइल है हम वो स्टाइल भी पैटर्न में एक न्यू बना सकते हैं या अलग से भी कोई इफेक्ट शो कर सकते हैं, ले सकते हैं आपका। तो जैसे इस तरीके से, और कंट्रोल एंटर और फिर एक न्यू लेयर्स ले रखी है, यहाँ जाके कोई भी कलर और मैंने किया alt back space, control D, selection हटा दिया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, सेव एस, मैंने सेव किया और डेस्कटॉप पे जाके कहीं पर भी मैंने सेव कर दिया इस तरीके से। अब मैं इसमें करता हूँ यहाँ जाके, जैसे कंप्लीट हो चुका है, इसकी भी आई बंद करता हूँ। अगर हम ये बटन बनाना चाहें तो बटन भी बना सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं इन सबको ओपन करके दिखा रहा हूँ आपको कि मैंने क्या बनाया। तो मैंने इस तरीके से ये चीज़ बनाई है आपकी। अब जहाँ जहाँ मेरे को ये लग रहा है कि कोई चीज़ छुट रही है, जैसे यहाँ हल्का सा पीछे बैकग्राउंड कलर आ रहा है, तो मैं यहाँ कलर खींचने वाले टूल से बताया था मैंने यहाँ आपको, यहाँ जाके इस पर क्लिक करेंगे तो ये कलर खींचने वाला है आपका, तो मैं इससे कलर खींचूंगा तो जो गैप आ रहा है ये ख़त्म कर दूंगा इस तरीके से। तो ऐसा कुछ इफेक्ट आप शो कर सकते हैं आपका। ऐसे ही फिर मैं इस साइड करता हूँ, इसको लेयर को सिलेक्ट करता हूँ और मैंने फिर यहाँ जाके इस तरीके से इसका जो गैप है वो ख़त्म कर दिया। तो ये मुझे ध्यान रखना है कि मुझे, मैं कौन सी लेयर को यूज़ कर रहा हूँ, कौन सी लेयर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, उस पर आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। तो जैसे कंट्रोल प्लस जूम करता हूँ, थोड़ा सा देखिए ये बचा हुआ है आपका, तो इसको मैं इस तरीके से अगर मैं इसको एरो की से इसको अंदर की तरफ लेता हूँ तो ये इस तरीके से नीचे से भी सही आ रहा है, ऊपर से भी सही आ रहा है। ऐसा कुछ शो कर सकते हैं। अभी जो लाइन बनाई थी मैंने, हम क्या करते हैं इसके लिए, जैसे एफ एक्स में जाता हूँ मैं और स्टॉक, मैं यहाँ स्टॉक को बढ़ाता हूँ इसका, तो सेम कलर मैं दूंगा इसका जो इसमें है आपका। जैसे इसी का मैंने ये कलर पिक किया और ओके, थोड़ा और गाढ़ा ले लेता हूँ, यस। अब लेयर में गया, इस लेयर स्टाइल को मैं लेयर में कन्वर्ट करता हूँ इस तरीके से। फिल्टर में जाके मैंने किया है गॉसियन ब्लर, मैं इसको ब्लर करता हूँ, थोड़ा सा उठा हुआ इफेक्ट आया आए इस तरीके से देने के लिए। अब जैसे ये जो कलर हमारा बाहर जा रहा है तो हम क्या करते हैं, जैसे मैंने यहाँ इसको मास्क भी कर सकता हूँ जैसे मैं अलग एक न्यू पेज पे दिखा रहा हूँ, पैटर्न देने के लिए पहले पैटर्न बनाता हूँ, तो विथ और हाइट सो बाई सो करता हूँ, रेगुलेशन शो करता हूँ, जैसे इस तरीके से। अब कंट्रोल प्लस जूम करता हूँ मैं इसको, और मैंने यहाँ जाके कोई भी कलर लिया, ओल्ड बैक स्पेस, और यहाँ जाके इसका गाढ़ा कलर लेता हूँ मैं इस तरीके से। एक न्यू लेयर्स ली और पेन टूल से मैंने इस तरीके से इफेक्ट बनाया। अगर मैं चाहूँ तो व्यू में जाके ग्रिड लाइंस भी ले सकता हूँ। जैसे व्यू में गया और मैंने यहाँ क्या शो ग्रिड पे क्लिक किया, ग्रिड लाइन शो कर देता है इस तरीके से। तो इसकी हेल्प से भी हम शो कर सकते हैं आपका कि हमें अभी फ़िलहाल मैं इसको वहीं जाके व्यू में जाके इसको हटाता हूँ, शो में जाके ग्रेड पे क्लिक करता हूँ, लाइन को हटाता हूँ आपका एक दो तीन इस तरीके से ले रहा हूँ मैं आपका। रूलर की हेल्प से भी आप इस तरीके से कोई पॉइंट शो कर सकते हैं जिससे कि वो ऊपर नीचे ना हो इस तरीके से। अब मैंने किया यहाँ जाके स्ट्रोक पाथ, मैंने यहाँ सिलेक्ट किया तो ये इस तरह का इफेक्ट आ रहा है कि आगे और पीछे से लाइन थोड़ी कम आ रही है। अब मैं यहाँ ब्रुश लेके इसका साइज़ छोटा करता हूँ। अब इसके बाद यहाँ साइज़ को छोटा किया, साइज़ को छोटा करने के बाद पेन टूल में गया, राइट क्लिक स्ट्रोक पाथ पे क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ, तो इस तरह का इफेक्ट आ रहा है आपका। और कंट्रोल डी सिलेक्शन हटाऊंगा, इस तरीके से दिखाई देगा। जो ये फट रहा है इसलिए फट रहा है क्योंकि मैंने इसको जूम कर रखा है। तो मैं इसको करता हूँ कंट्रोल जे या ओल्ड दबा के एरो की कॉपी पेस्ट करने के लिए, और एक एक स्टेप इसको नीचे रख रहा हूँ इस तरीके से। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, यहाँ एक सिलेक्शन लिया, ये जो साइज़ मेरा बचा हुआ है इतना हिस्सा सिलेक्ट करता हूँ, और सिलेक्ट करने के बाद इमेज मिनी बार में जाके क्रॉप करता हूँ। एडिट में गया, मैंने किया डिफाइन पैटर्न पे क्लिक, एक नया पैटर्न, एक नया पैटर्न आ जाता है आपका। और फिर मैं इस सीट को डिलीट कर देता हूँ। अब मैं जैसे यहाँ इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ, मैंने किया यहाँ जाके एफ एक्स में जाके पैटर्न पे क्लिक, और ये जो मैंने पैटर्न नया बनाया था ये मैं यहाँ सिलेक्ट करता हूँ, तो ये पैटर्न ऐसा दिखाई देगा आपको इस तरीके से। अगर हम यहाँ चाहें तो इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो हम उतने से पैटर्न को रिपीट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं कि वो इस तरह का इफेक्ट शो करेगा आपका। अब हम इसमें क्या करते हैं, जैसे दोबारा मैंने पैटर्न पे क्लिक किया, ये दूसरी साइड में इसमें कोई दूसरा पैटर्न शो कर सकता हूँ। तो ये कुछ पहले से बने हुए पैटर्न है, जैसे इस तरह का कुछ लिया मैंने आपका, और यहाँ इसका साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं हम, और मैंने किया यहाँ ओके इस तरीके से कुछ।
ऐसी मैं साइड से शो कर देता हूँ। ये जो लेयर्स है आपका, इसमें मैं पैटर्न पे क्लिक करता हूँ और यहाँ जाके ये वाला पैटर्न शो करता हूँ, तो ये इस तरीके से शो करेगा। बॉर्डर टाइप का हम शो कर सकते हैं, दे सकते हैं इसमें ऐसा कुछ। और ये जो हमारी शेडो आ रही है आपका, फ़िलहाल मैं इसको डिलीट करता हूँ और फिर पेन टूल लेता हूँ दोबारा से इस तरीके से, और एक न्यू लेयर ली और यहाँ जाके कोई कलर चेंज किया और मैं इसको करता हूँ यहाँ जाके ब्रश पे क्लिक, साइज़ देख रहा हूँ कि इसका साइज़ कितना है आपका, थोड़ा साइज़ बढ़ाऊँगा आपका। और फिर मैं पेन टूल पे जाके राइट क्लिक, मैंने किया स्ट्रोक पाथ और ओके, इसको हटा देता हूँ। मुझे सेम लाइन चाहिए ऊपर नीचे से, इस तरीके से मैं एंटर करता हूँ, पाथ को हटाता हूँ। इसके बाद फिल्टर में गया गॉसियन ब्लर और मैंने थोड़ा ब्लर कर दिया इसको इस तरीके से। अब जैसे जो चीज़ बाहर जा रही है तो मैंने यहाँ होल्ड दबा के मैं माउस से लेफ्ट क्लिक करता हूँ तो ये क्या कर रहा है, लेयर के बीचों बीच वो इफेक्ट शो नहीं कर रहा। तो इसको सबसे पहले लेयर स्टाइल बनाता हूँ, इस जो स्टाइल है और ये मास्क होके आ जाएगा इस तरीके से। तो ऐसे ही हम कोई Fashion Design, कोई ड्रेस बना सकते हैं इस तरीके से। तो आज मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। धन्यवाद।